How to check Aadhaar card registered mobile number. अगर आप अपने aadhar card पे उस नंबर को फाइंड करना चाहते हैं जो नंबर आपके aadhar card के साथ लिंक है, तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक से जुड़ा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह बहुत ही आराम से अपने aadhar card पर उस Registered Mobile Number को फाइंड कर सकते हैं जिस पर ओटीपी जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके aadhar card पर मोबाइल नंबर तो लिंक है, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि कौन सा मोबाइल नंबर उनके aadhar card पर लिंक है। तो आप ये बहुत आराम से पता कर सकते हैं aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। तो इसकी पूरी जानकारी देने के लिए सीधा मैं आपको गूगल पे लेके चलता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह फाइंड कर सकते हैं कि आपके आधार पे कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। यहाँ मैं गूगल पे आ चुका हूँ। गूगल पे मैंने लिखा aadhar card, तो आपको भी गूगल पे आगे aadhar card लिखना है। aadhar card लिखते ही aadhar card की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपके सामने आ जाती है। नॉर्मल आप इसके होम पेज पे क्लिक करिए, जो इसका टाइटल है उस पर क्लिक करिए। लिंक पे क्लिक करते देखिए आपके सामने आपकी वेबसाइट ओपन हो जाती है। सबसे पहले तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो लोग aadhar card डाउनलोड करते हैं उनको क्या परेशानी आती है। तो यहाँ मैं मैं आधार पे क्लिक करता हूँ, डाउनलोड आधार वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ, then okay वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करके देखिए आपके सामने बिल्कुल एक नया इंटरफेस आता है। ये इंटरफेस बिल्कुल चेंज हो चुका है, पहले ऐसा इंटरफेस नहीं आता था। तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है डाउनलोड आधार का, तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। इस वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद मैं आपको एक अपना ही aadhar card डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। आधार डाउनलोड करने के लिए मैं यहाँ अपना आधार नंबर लिखूंगा, सिक्योरिटी कोड लिख के सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। यहाँ मैंने कैप्चा कोड भरा, मैं सीधा सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। देखिए यहाँ मोबाइल नंबर पे मेरा ओटीपी सेंड हो चुका है, लेकिन मुझे पता ही नहीं कि किस मोबाइल नंबर पे मेरा ओटीपी गया है। तो ये प्रॉब्लम अधिकतर काफ़ी लोगों को आ रही है। उन्होंने जब स्टार्टिंग में अपना aadhar card बनाया था, मोबाइल नंबर दे दिया, लेकिन उनको पता ही नहीं है कौन सा मोबाइल नंबर उस पर लिंक है। तो अब हम कैसे पता करें कि हमारा कौन सा नंबर हमारे aadhar card के साथ लिंक है। तो यहाँ मैं दोबारा से इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ। अब मैं दोबारा से देखिए यहाँ मैं आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और then download वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और फिर से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है वेरीफाई आधार, और यही ऑप्शन आपको यहाँ होम पेज पे वेरीफाई आधार नंबर के नाम से दिखाई देगा। तो चलिए हम यहीं से क्लिक कर देते हैं वेरीफाई आधार नंबर। जब आप इस वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे आपके सामने ओके का मैसेज आएगा, आप ओके पे क्लिक करिए। अभी आपके सामने ये पेज खुला है जहां आपको अपना आधार नंबर लिखना है, सिक्योरिटी कोड भरने का सीधा प्रोसेस एंड वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ मैंने सिक्योरिटी कोड लिखा है, आधार नंबर लिखा है। यहाँ मैं प्रोसेस एंड वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ।
इस पर क्लिक करते ही देखिए आपके सामने मैसेज आ चुका है आपकी मोबाइल नंबर का, जिसमें कि आपके लास्ट के तीन नंबर शो कर रहा है और आपका जेंडर शो कर रहा है, आपका स्टेट शो कर रहा है, साथ ही मोबाइल नंबर। तो आप इस तरह बहुत ही आराम से ये पता कर सकते हैं कि आपका जो aadhar card है उस पर कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। क्योंकि काफ़ी लोगों को परेशानी आती है कि उनको पता ही नहीं चलता कि उनका कौन सा मोबाइल नंबर उसके अंदर लिंक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.